अस्सलाम वालेकुम फाइव क्लास साइंस की बुक ओपन करें। आज जो हमारा चैप्टर है chapter number five forces and machine यानी कुव्वतें और मशीनें। ठीक है, आज हमने इसका करना है question number one four five point three यानी कि पहला क्वेश्चन इसका हमने करना है डिफाइन फ्रिक्शन। नंबर दो उन्होंने हमें बताया है पॉइंट वन फ्रिक्शन और नंबर टू लेवर। ठीक है, फ्रिक्शन क्या है और लेवर क्या है। ठीक है, अभी हम इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर जो है ये चैप्टर नंबर फाइव जो स्टार्ट हो रहा है इसी के फर्स्ट पेज पे इसका आंसर है। ये page number I think fifty seven है। ठीक है बच्चों, इसका आंसर यानी कि सबसे पहले उसने हमसे पूछा है फ्रिक्शन क्या होती है। फ्रिक्शन यानी कि एक ऐसी कुव्वत, ठीक है, इसका आंसर आप यहाँ से लेके यहाँ तक लिखेंगे फ्रिक्शन का। A force which slows down and stop the things from moving is called friction, यानी कि ऐसी कुव्वत जो कि क्या करती है, ऐसी कुव्वत जो चीज़ों को हरकत यानी चीज़ों की हरकत को स्लो डाउन कर देती है, यानी कि कम कर देती है। यानी ऐसी ताकत, ऐसी कुव्वत जो है, फोर्स जो है, वो कह रहा है ऐसी कुव्वत जो चीज़ों की हरकत को रोकती है या रोकने की कोशिश करती है, चीज़ों की हरकत को रोकती है या रोकने की कोशिश करती है, वो हमारी क्या कहलाती है, फ्रिक्शन। फ्रिक्शन को हम रगड़ भी कहते हैं या मज़ाहमत भी बोलते हैं। ठीक है, जैसे कि अब साइकिल हम चलाते हैं, साइकिल को चलाने के लिए इन केस अगर साइकिल को चलाते जाते हमें ब्रेक लगानी हो तो हमें क्या लगानी पड़ती है, एक फोर्स लगानी पड़ती है ना। जैसे कि सम टाइम रोड है क्रॉस करते हुए अगर हमें कोई ट्रैफिक सिग्नल आ जाए और हमें स्टॉप करना है, रोकना है, ठीक है, फोर्स लगाना है, उसको सामने रोकनी है, कोई बच्चा सामने आ जाता है तो हमें अपने फोर्स जो हम लगाते हैं उसको स्टॉप करने के लिए वो हमारी क्या कहलाती है, फ्रिक्शन कहलाती है। क्या कहलाती है, फ्रिक्शन या मज़ाहमत। ठीक है, आपने यहाँ से लेके यहाँ तक करना है। सेकंड पार्ट उसने हमें दिया हुआ है लेवर, यानी कि सेकंड जो उसने हमसे क्वेश्चन किया है वो है लेवर के बारे में। लेवर क्या होता है, लेवर बोलते हैं बैरम, यानी कि कोई भी वज़नी चीज़ उठाने के लिए, जैसे कि ये देखें इसमें आपको कोई भी वज़नी चीज़ उठाने के लिए एक सलाख होती है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं lever. A lever is a simple machine, lever जो है एक सादा मशीन है, which turns about a fix point, जो कि क्या करती है, किसी एक मखसूस नुक्ते के गिर्द घूमती है। ठीक है, मखसूस नुक्ते के गिर्द घूमती है। When a force is applied at one end of the lever, जब एक कुव्वत जो है किसी एक सिरे पर लगाई जाती है। It turns about the fix point to lift the load at the other end. तो ये क्या होता है, अगर बैरम जो है अगर हम किसी एक सिरे पर कुव्वत लगाएं तो वो वज़न उठाने के लिए मखसूस लाइन के गिर्द क्या करती है, घूमती है। अगर हम फोर्स लगाने यानी किसी चीज़ को वज़न, जो कोई वज़नी चीज़ है और अगर हम ये बैरम जो है यानी जो सलाख है, ये सिंपल मशीन है, ये हम उस पर किसी एक पॉइंट पे लगाएं तो वो एक पॉइंट से दूसरे एंड पॉइंट तक क्या करती है, घूमती है, ठीक है। यहाँ से लेके ये टू पॉइंट का लेवल का आपने ये करना है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है question number two, what are the causes of the friction, यानी कि फ्रिक्शन यानी कि रगड़ या मज़ाहमत की क्या वजूहात होती हैं, किस वजह से होती है, ठीक है। अब इसका आंसर जो है वो आपके पेज नंबर 58 पे है। ये देखें, यहाँ पे उन्होंने कहा है इसका आंसर यहाँ से लेके यहाँ तक है कि रफनेस ऑफ द सरफेस, यानी कि खुरदरी सतह पर जो जो खुरदरी यानी सतह में जो आपकी सरफेस है यानी सतह है, एक सतह पे मौजूद है जो खुरदरापन है ना वो मज़ाहमत की वजह बनती है। And deformation are the cause to increase the friction. And deformation का मतलब होता है किसी चीज़ की शक्ल को बिगाड़ देना, ठीक है। और जो है इसकी इसके अलावा शक्ल में बिगाड़ भी जो है वो किसकी वजह बनता है, फ्रिक्शन की वजह बनता है, ठीक है। अच्छा जी, ये ये तो रीज़न हो गया। अब देखें जैसे कि फ़र्ज़ करें कि कोई रफ़ चीज़ है, ठीक है, अगर हम किसी सतह पे किसी भी चीज़ पर, जैसे ये पेपर ही हमारा, ये स्मूथ है ना, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई सतह जो है, जैसे ये देखें ऊपर वाले डायग्राम में आपको बताया हुआ है कि roughness of the surface increase the friction, यानी कि कोई भी खुरदरी सतह जो है वो किसको बढ़ाती है, क्या चीज़ बढ़ा देती है, हमारी फ्रिक्शन बढ़ जाती है। लेकिन कोई भी सतह जो है वो मुकम्मल तौर पर स्मूथ नहीं होती, हमवार नहीं होती है, ठीक है, कहीं ना कहीं उसमें क्या होती है, रफनेस होती है, ठीक है, और यही रफनेस जो है वो हमारी फ्रिक्शन को बढ़ा देती है। जैसे कि रोड है, रोड अब कभी आपने देखा है बिल्कुल प्लेन होते हैं, अगर बिल्कुल स्मूथ रोड हो तो हमारी तो ब्रेक ही नहीं लगेंगी बाइक की या गाड़ी की। तो इसलिए roughness of the surface and the deformation और ये शक्ल में बिगाड़ी, दो ही चीज़ें जो है वो फ्रिक्शन को इंक्रीज़ करती है। आपने यहाँ से लेके यहाँ तक ये करना है।